सो हे गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Tech Majbul में। तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि किस तरह से आप जो है अपना डिफ़ॉल्ट सेटिंग को मतलब एडजस्ट करोगे। दोस्तों डिफ़ॉल्ट सेटिंग क्या होता है सबसे पहले मैं आपको वो बता देता हूँ, बट उससे पहले गाइस अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को लेना सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को दबा लेना ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी लोगों के पास पहुँचे। तो बिना समय वेस्ट किए चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले डिफ़ॉल्ट सेटिंग ये होता है कि आप जो इस एप्लीकेशन को यूज कर रहे हो, लेकिन ठीक है, लेकिन आपके पास ब्राउज़र बहुत सारा है। जैसे आप ब्राउज़र यूज कर रहे हो तो आपके पास ब्राउज़र कैसे होगा, एक mobile से जो ब्राउज़र आता है वो होगा। जैसे कि मैं वीवो का चलाता हूँ तो मेरे पास वीवो का भी ब्राउज़र है, एक क्रोम ब्राउज़र है और एक क्रोम बीटा ब्राउज़र है। वैसे में मैं गाइज क्या होता है कि जो मैं वेबसाइट चलाता हूँ, यूज करता हूँ, तो किसी वेबसाइट पर मैं लॉगिन होता हूँ या वहाँ पर जाता हूँ तो देखो कि बाय डिफ़ॉल्ट जो है मुझे ब्राउज़र पे ले जाएगा, मतलब जो साधारण mobile पे दिया होता है ब्राउज़र उस पर चले जाता है। तो कभी-कभी होता है ऐसा कि क्रोम ब्राउज़र पे हो जाता है, ऑटोमेटिक ले जाता है। तो कभी-कभी जो होता है क्रोम ब्राउज़र बीटा में ले जाता है ऑटोमेटिक। तो गाइज इसको आप किस तरह से एडजस्ट करोगे। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आप गैलरी खोल रहे हो लेकिन आपके पास अगर दो गैलरी है तो कभी वो दूसरा गैलरी ओपन हो जाता है। तो ये होता है बाय डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन जिसको आप एडजस्ट करोगे। तो चलिए सीख लेते हैं किस तरह से आपको इसको एडजस्ट करना है अपने हिसाब से। आज हम लोग इस वीडियो में सीखने वाले हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे अपना मैं mobile की स्क्रीन पे आ चुका हूँ और यहाँ पे जो मैं सबसे पहले अपना Vivo Y15 mobile का सेटिंग ओपन करता हूँ, ठीक है। ये ओपन करने के बाद गाइज़ अगर आपको अगर कोई भी सबसे पहले जो है आपको मैं पहले बैक जाता हूँ, ठीक है ना। मेरे पास यहाँ पे पहले दिखाता हूँ कि कौन सा ब्राउज़र, देखिए कभी कभी आपका ये ब्राउज़र ओपन हो जाता है जिसमें कि आप जो है इसमें क्या पता कि इसमें आप जो है दूसरा आईडी लॉगिन करके बैठे हो, या कभी-कभी आपके पास होता है कि आप क्रोम को खोलना चाहते हो इसको, लेकिन ये ओपन हो जाता है, मतलब यहीं पे आप काम कर रहे हो, साइन इन यहाँ पे बटन दबाते हो तो कभी ये वाला खुल जाता है ये क्रोम, तो कभी आपका क्रोम बीटा खुल जाता है। या आप कभी म्यूज़िक सुनते हो तो म्यूज़िक प्लेयर आपके पास अगर दो तीन है एप्लीकेशन तो दूसरा दूसरा खुल जाता है, तो उसको कभी कभी आप कैमरा ओपन करते हो तो कैमरा भी अलग अलग खुल जाता है। तो गाइज़ वैसे में बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग को कैसे आपको सुधारना है, तो सबसे पहले आपके पास जो भी mobile है उसके सेटिंग पे चले जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास सेटिंग है, मैं अपना सेटिंग पे चले जाता हूँ, ठीक है। आप जिस तरह से जाना है आप सेटिंग पे अपने चले जाना है। सिर्फ सेटिंग पे चले जाने के बाद यहाँ पे मैं मोर वाला एप्लीकेशन पे क्लिक करता हूँ, मतलब मोर वाला सेटिंग पे मैं क्लिक करता हूँ, मोर सेटिंग यहाँ यहाँ पे क्लिक करने के बाद मेरे सामने इस तरह से आया है ऐप मैनेजर या परमिशन मैनेजमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे ऐप मैनेजर वाले एप्लीकेशन पे क्लिक करता हूँ, ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, और यहाँ पे ऐप मैनेजर वाले अपने एक ऑप्शन पे मैंने क्लिक किया तो हमारे पास इस तरह से ऑप्शन आ गया जहाँ पे मोर वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे जो है <clears throat> सभी एप्लीकेशन आपको यहाँ पे दिख जाएंगे जिसको आप जो है बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग को यूज कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैं जाता हूँ और यहाँ पे सबसे पहले परमिशन मैनेजमेंट पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। पर जे पर इसमें सॉरी गाइस, परमिशन मैनेजमेंट पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे Default App Setting का ऑप्शन दिख रहा है, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देखिए यहाँ पे जैसे कि कीवर्ड मैंने बोला ना कि मेरे पास दो कीवर्ड है, एक गूगल कीवर्ड है, एक मिंट कीवर्ड है। तो मिंट कीवर्ड अच्छा काम करता है, तो इसके बारे में मैंने आई बटन पे बना रखा है वीडियो, वहाँ पे देख देख सकते हो। तो इसका भी जैसे बाय डिफ़ॉल्ट कभी कभी दूसरा दूसरा कीवर्ड आ जाता है जो ऑटोमेटिक ये हो जाता है। तो यहाँ पर आप क्लिक करके जो है यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट कर लीजिए अपना सेटिंग। देखिए बोला बोला था ना कि गूगल कीवर्ड भी मेरे पास है, तो मैंने गूगल कीवर्ड कीवर्ड को हटा दिया और मिंट कीवर्ड यूज़ कर रहा हूँ, तो इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया क्योंकि हमेशा यहीं पे और अच्छा ये कीवर्ड काम करता है। आप ब्राउज़र की बात रही तो मेरा ब्राउज़र जो कभी बदलते रहता है, तो मैं यहाँ पे ब्राउज़र वाले ऑप्शन पे आ गया हूँ एंड ब्राउज़र वाले ऑप्शन पे आके मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए मैं ये वाला ब्राउज़र चुनता हूँ, ठीक है, ये वाला क्रोम वाला, सिर्फ क्रोम, क्रोम बीटा नहीं, सिर्फ क्रोम वाला, ये वाला सेलेक्ट कर लिया। तो जब भी भी मेरा ब्राउज़र खुले हुए किसी से, मान लीजिए कोई मुझे मैसेज किया है, ठीक है, और उस मैसेज पे मैं क्लिक कर देता हूँ तो मालूम क्या उनसे ब्राउज़र खुल जाएगा। यहाँ पे आप जो सेलेक्ट करोगे वही ब्राउज़र खुलेगा। आपको समझ में आ गया आप क्या मैं बोलना चाह रहा हूँ? जैसे कि आपको मैंने आपको किसी ने लिंक भेजा, ठीक है, वो वेबसाइट का लिंक है और उस लिंक पे क्लिक करते हो तो कभी ब्राउज़र खुल जाता है, तो कभी क्रोम ब्राउज़र खुल जाता है, तो कभी क्रोम बीटा खुल जाता है। वैसे में आप ये सेटिंग कर सकते हो कि आपका कौन सा ब्राउज़र खुलना चाहिए। तो यहाँ पे मैं क्रोम खुलना चाहिए तो मैं यहाँ पे क्रोम पे सेलेक्ट कर दिया। तो उसी तरह से हम उसी तरह आपको लाइब्रेरी सब में आपको जो खुलना है, जैसे पिक्सल लैब कभी कभी कोई खुल जाता है, तो ये आप सेलेक्ट कर लो अपने हिसाब से, ठीक है। तो ये सारा चीज़ गाइस आप लोगों को जानना ज़रूरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कभी कभी जो बाय डिफ़ॉल्ट इधर उधर खुल जाता है और आपको काफ़ी दिक्कत होता है। तो यहाँ पे आप सेटिंग कर सकते हो बाय डिफ़ॉल्ट का।
So I hope you guys आप लोगों को पता चल गया कि किस तरह से बाय डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन को यूज करना है। तो ये अपने ऊपर डिपेंड करता है कि आप किसको ओपन करना चाहते हो, किस एप्लीकेशन को खोलना चाहते हो। तो आप यहाँ पे इसको सेटिंग कर सकते हो, क्योंकि बहुत लोगों को ये सेटिंग मालूम नहीं होता है और अगर मालूम भी है तो उनको ये सेटिंग नहीं मिलता कि कहाँ ये सेटिंग है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये सेटिंग पता चल गया है और आप लोग भी कर लिए हो। एंड गाइस अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना। एंड गाइस कुछ भी मन में दिक्कत हो, कुछ भी मतलब क्वेरीज हो, तो आप मुझे Instagram पे जाके फॉलो करके मुझे मैसेज कर सकते हो। और अगर गाइस इसी तरह से आपको अगर वीडियो चाहिए हमारे चैनल पे तो यार चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thanks for watching.